Mohammad Shahabuddin की पत्नी heena Shahab का फाइनल हो गया। इस वक्त की एक बड़ी खबर सामने आ रही है। heena Shahab अब निर्दलीय चुनाव लड़ सकती हैं। heena Shahab किस पार्टी में शामिल होंगी, अब इन सारी चर्चाओं पर विराम लग गया है। बता दें कि heena Shahab लोकसभा सीट से चुनाव लड़ेंगी। सोशल मीडिया और तमाम जगहों पर चर्चा शुरू हो गई है कि heena Shahab किसी भी पार्टी का दामन नहीं थामेंगी, बल्कि वह निर्दलीय अपना भाग आजमाएंगी। वहीं इस खबर के बाद विरोधियों में हलचल मच गई है। बताते चलें कि Lokshbha Chunav 2024 की तैयारी सभी दलों ने शुरू कर दिया है। सिवान में दोनों प्रमुख गठबंधन एनडीए और इंडिया से कौन दल चुनाव लड़ेगा और कौन प्रत्याशी हो सकता है, इस पर कोई सुगबुगाहट नहीं हो रही है। इन सबके बीच सिवान के पूर्व सांसद शहाबुद्दीन की पत्नी heena Shahab ने Lokshbha Chunav की तैयारी शुरू कर दी है। अपने लोकसभा क्षेत्र में वह लगातार दौरा कर रही है और अब heena Shahab निर्दलीय चुनाव लड़ने का फैसला ले सकती हैं। बता दें कि heena Shahab ने पहले भी कई मौके पर चुनाव लड़ने के सवाल पर कहा था कि वक्त आने पर सब कुछ बता दिया जाएगा। बता दें कि राजद से शहाबुद्दीन परिवार की दूरियों की लगातार खबरें आई थी। अभी कुछ दिन भी पहले उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव सिवान में जन विश्वास यात्रा के तहत आए थे। उनके मंच पर तमाम लोग मौजूद थे, लेकिन शहाबुद्दीन परिवार का कोई भी सदस्य मंच पर मौजूद नहीं था। उसके बाद से ही कयास लगाए जाने लगे थे कि शहाबुद्दीन परिवार से राजद दूरियां बढ़ा गई हैं। वहीं बीच में चर्चा यह चल रही थी कि heena Shahab जदयू का दामन थाम सकती हैं, लेकिन इन सारे चर्चाओं पर विराम लगता हुआ दिख रहा है। तो बता दें कि बड़ी खबर यह है कि heena Shahab निर्दलीय चुनाव लड़ सकती हैं, या सूत्रों के हवाले से बड़ी खबर है। हालांकि आधिकारिक रूप से heena Shahab ने इस बात की पुष्टि नहीं की है।